Hi and welcome to our channel. आज हम बनाने वाले हैं bhindi do pyaja. तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम कढ़ाई गरम करेंगे और उसमें दो बड़े चम्मच तेल ले लेंगे। तेल को अच्छी तरह से गर्म हो जाने दें। उसके बाद इसमें एक तेज पत्ता, दालचीनी, एक बड़े चम्मच जीरा, एक हरी मिर्च और दो मीडियम साइज़ की प्याज कट करके ले लेंगे। प्याज को हल्का ब्राउन होने तक हमें भूनना है। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही इसे भूनें। जब प्याज का कलर हल्का चेंज हो जाए तो इसमें हम एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ले लेंगे। इसे भी अच्छी तरह से भूनना है। अब गैस का फ्लेम एकदम लो कर दें और जब तक हमारी प्याज भुन रही है हम दही और मसाले तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर वन फोर्थ कप मैंने दही लिया है। अब हम इसमें डालेंगे जीरा पाउडर, गरम मसाला, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें, बिल्कुल भी लम्स ना रहें इसमें। और अब ये दही जाएगा प्याज वाले मसाले पे। गैस का फ्लेम यहाँ पर हमने एकदम लो किया हुआ है। सारा जो दही और मसाले हैं हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है। एक बार दही और प्याज अच्छी तरह से मिल जाएं, इसके बाद हम गैस का फ्लेम हाई करेंगे और इसे तब तक चलाते रहेंगे जब तक कि ये तेल रिलीज़ ना करे। तो मसाले अब तेल रिलीज़ करने लगे हैं, इसका मतलब मसाले सारे भुन चुके हैं। तो अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ का टमाटर डालेंगे। आप छोटे बड़े कैसे भी कट कर सकते हैं क्योंकि फाइनली हमें इसे ब्लेंड करना है। अब हम इसमें नमक डालेंगे, इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है और फिर ढक कर हम इसे पकने देंगे। जब तक ये मसाला पक रहा है हम bhindi fry कर लेते हैं। तो एक पैन में तेल गरम करें। दो बड़े चम्मच तेल मैंने यहाँ पर लिया है। यहाँ पर मैंने करीब दो सौ ग्राम bhindi ली है और इस सब्जी को आप चार लोगों को आराम से सर्व कर सकते हैं। तेल एक बार अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो इसमें हम हींग डालेंगे वन टीस्पून और उसके बाद इसमें डालेंगे bhindi. bhindi को लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हमें इसे पकाना है, पूरा नहीं पकाना है। सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट हमें इसे पकाना है। जब तक bhindi भुन रही है हम मसाला चेक कर लेते हैं। मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है। तो अब मैं यहाँ पर वन फोर्थ कप पानी ऐड करूँगी और ढककर इसे चार से पाँच मिनट और पकने दें। बीच बीच में bhindi भी चलाते रहें। चारों तरफ से हमें अच्छी तरह से पकाना है। दो मिनट के लिए मैंने इसे ढककर पकाया है। अगर ताज़ी bhindi आपने ली है तो ये बिना ढके ही अच्छी तरह से पक जाएगी।
bhindi अब ऑलमोस्ट पक चुकी है, तो अब हम इसमें अनियंस पेटल डालेंगे। इसे भी अच्छी तरह से हमें भूनना है। गैस का फ्लेम मैंने एकदम लो पर रखा है। मसाला चेक कर लेते हैं, ये भी अच्छी तरह से पक चुका है। तो गैस का फ्लेम अब हम ऑफ कर देंगे और जितने भी हमने खड़े मसाले डाले हैं इसे बाहर निकाल लेते हैं। तो ये तेज पत्ता और दालचीनी को हम बाहर निकाल लेंगे और इसे हल्का सा ठंडा करके एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। bhindi और प्याज दोनों ही अच्छी तरह से भुन चुके हैं, हमें ज़्यादा इसे नहीं पकाना है। अब हम यहाँ पर टमाटर डालेंगे। तो ये हाफ मीडियम साइज़ का टमाटर मैंने कट करके ले लिया है और अब हम गैस का फ्लेम एकदम लो पर रखेंगे। और अब जी हमने पेस्ट तैयार किया था ग्रेवी का, वो हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है हमें। मसाला डालने के बाद हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हाई फ्लेम पर हम इसे एक से दो मिनट पकाएंगे। bhindi पकाते समय मैंने नमक नहीं डाला था, इसलिए अभी मैं थोड़ा नमक भी ऐड कर रही हूँ। इसे अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे। बस हमें इतना ही पकाना है कि जो सारी सब्जियां हैं और मसाला है वो अच्छी तरह से एक दूसरे में मिल जाएं। Ingredients के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें। तो ये हमारी bhindi do pyaja बनकर तैयार है। इसे गर्मा गर्म रोटी के साथ सर्व करें और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ अगले वीडियो पर, तब तक के लिए बाय।